Netflix और Jio Cinema पर एक Movie रिलीज हुई है Dasvi, जो इंस्पायर्ड है एक ट्रू स्टोरी से। तो क्या है इसमें खास और क्या है बकवास, आइए जानते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। यस, ये फिल्म सबसे पहले तो एक रियल लाइफ स्टोरी से इंस्पायर्ड है, हरियाणा के former chief minister Om Prakash Chautala पर, जो एक स्कैम के चक्कर में तिहाड़ जेल गए थे और वहां से उन्होंने अपनी Dasvi क्लियर की थी, वो भी उम्र के एटीज पार करने के बाद। मतलब जिद हो तो आदमी क्या नहीं कर सकता। तो उसी स्टोरी को आज का बनाकर आपके सामने पेश किया है। स्टोरी है Gangaram चौधरी की, जो सीएम है, चीफ मिनिस्टर, बट उनको हुई है जेल और जेल जाने के बाद उनकी पत्नी को वो पावर दे देते हैं कि भाई आज से तू बनेगी सीएम। फिर क्या, पत्नी बाहर सत्ता संभालती है और पति अंदर Dasvi की तैयारी कर रहा है। पर इस बीच में बहुत कुछ बनते बिगड़ते हुए हमें दिखाया गया है विथ कॉमिक Satire, जो कुछ जगह काम करता है और कुछ जगह थोड़ा फीका रह जाता है। फिल्म दो घंटे की है, ज्यादा लंबी नहीं है और स्टार्टिंग से एक कांस्टेंट पेस पर चलती रहती है, कहीं ज्यादा फास्ट या स्लो नहीं होती। इस फिल्म में एजुकेशन के इंपॉर्टेंस को पॉलिटिक्स के साथ जोड़कर समझाने की कोशिश की गई है और ये दिखाया भी जाता है कि कैसे पढ़ाई लिखाई से किसी में भी बदलाव लाया जा सकता है इन अ पॉजिटिव मैनर। अगर आपने मुन्ना भाई एमबीबीएस पार्ट टू देखा हो, ऑब्वियसली देखी ही होगी, जिसमें मुन्ना भाई गांधी जी के बारे में इतना ज्यादा पढ़ते हैं कि उनको गांधी जी सामने नजर आते हैं, उनसे वो बात करते हैं। तो वैसा का ही कॉन्सेप्ट यहाँ पर भी थोड़ा सा यूज किया गया है, जो देखने में अच्छा लगता है। बाकी बात अगर एक्टिंग की करें तो इस डिपार्टमेंट में हर एक्टर ने बाजी मारी है। Abhishek Bachchan ने एक हरियाणवी जाट के रोल को काफी अच्छे से निभाया है। बीच में बहुत सारी ऐसी मूवीज आई थी जिसमें उनकी एक्टिंग मुझे ज्यादातर पसंद नहीं आती थी या लोग भी ज्यादातर उन्हें पसंद नहीं करते थे, पर आजकल अगर बात करें तो उनकी एक्टिंग इतनी ज्यादा इंप्रूव हो चुकी है, हम कह सकते हैं कि ये कच्चा बादाम जो था अब पक चुका है। वेल डन अभिषेक। बट तारीफ करना चाहूंगा उनकी बीवी की एक्टिंग करने वाली एक्ट्रेस की, Nimrat Kaur. She is fabulous. पहले सहमी सहमी से रहने वाली एक सामान्य पत्नी जो घर का काम करती रहती है, जिसको ढंग से पढ़ना लिखना तक नहीं आता, उसको अचानक से जब पावर मिलता है, वो भी सीएम की कुर्सी का, तो उस कुर्सी के पावर की चमक और एटीट्यूड को पूरी तरह से उन्होंने अपने बॉडी लैंग्वेज में दिखाया है। ये फिल्म आपको हंसाएगी, बहुत ज्यादा तो नहीं कह सकते, पर आपके चेहरे पर स्माइल बनी रहेगी। ऐसे जोक्स नहीं है इसमें कि आप पेट पकड़कर कुर्सी से गिर जाओगे। It's a normal satire comedy film जिसमें हल्का फुल्का Drama है और ये टोटली फैमिली फ्रेंडली Movie है जिसे आप अपने पूरे फैमिली के साथ आराम से पॉपकॉर्न खाते खाते देख सकते हो। ऐसा कोई सीन नहीं है इसमें जिसको आपको स्किप करने की जरूरत पड़ेगी, समझ रहे हो ना। एकदम साफ सुथरी फिल्म है। फिल्म की खास बात यह है कि इसको काफी सिंपल रखा गया है। जो भी ये फिल्म देखेगा उसे ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि यार ये कैसे क्या हो सकता है। सिंपल कैमरा एंगल्स, सीधे सीधे शॉट्स, जो समझने में काफी ज्यादा आसान है। इस फिल्म में जितने भी गाने हैं उसमें स्टोरी है, आई I mean mean, वो कहानी को गाने के साथ साथ आगे बढ़ते हुए दिखाते हैं। तो जैसे कुछ लोगों की आदत होती है ना गाने को स्किप कर देने की, तो मत करना, नहीं तो हो सकता है कि कुछ इंपॉर्टेंट छूट जाए। बट ये Movie काफी ज्यादा प्रेडिक्टेबल है। आई I mean mean, अगर आप ट्रेलर भी देख लोगे तो भी आपको Movie समझ में आ ही जाएगी। बट सब कुछ पता होने के बाद भी एक्टर्स की परफॉर्मेंसेस इतनी ज्यादा अच्छी है कि Movie आप बीच में नहीं छोड़ सकते।
ओवरऑल अगर बात करूं तो ये एक वन टाइम वॉच Movie है जो आपको एजुकेशन के इंपॉर्टेंस को हंसी मजाक के साथ सिखाने की कोशिश करती है। बाकी मैं दूंगा इस Movie को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।